दोस्तों, अगर आप करेंसी मार्केट में काम कर रहे हो और करेंसी मार्केट में काम करते हुए आप यूएसडी आईएनआर के ऊपर काम कर रहे हो, देन उस कंडीशन में ये चीज़ें जो आज मैं बताने वाला हूँ आपकी आंखें खोलने वाली है। क्या आज मैं बात करूंगा money management strategies के बारे में। कॉमन सी बात आ जाती है, कैसे काम करना है समझो। सबसे पहली बात आती है, हमें जब पैसे कमाने की बातें आती है तो हमारे माइंड में ना कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए और वो कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है देन डेफिनेटली हम पैसे को कमा ही नहीं पाएंगे। प्लस करेंसी मार्केट में काम करना है या फिर किसी भी मार्केट में काम करना है तो अगर हम लोग ये वाली स्ट्रैटेजी समझ जाते हैं कि अपने पैसे को कैसे यूज़ करना है। देखो, काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिनके पास में दस हज़ार होंगे, काफ़ी सारे लोग होंगे जिनके पास में एक लाख होंगे और काफ़ी सारे लोग होंगे जिनके पास दस लाख रुपए भी होंगे। मेन चीज़ यह आ जाती है कि आपको अगर उस पैसे को मैनेज करना नहीं आता ना तो आप कभी भी किसी भी बिजनेस में सक्सेसफुल हो ही नहीं सकते हो। मार्केट के अंदर काम करने की बातें की जाती है। आप देखोगे कि गुजरात के अंदर या फिर ऐसी जगह पे जहाँ पे कि बिजनेस कम्युनिटी बहुत ज़्यादा एक्टिवेट रहती है, उनका ये स्ट्रैटेजी रहती है कि वो अपने पैसे को डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में बांट देते हैं कि भाई इतना पैसा मैं यहाँ लगाऊंगा, इतना पैसा मैं यहाँ लगाऊंगा और इतना पैसा मैं यहाँ पे लगाऊंगा। इसी तरीके से शेयर मार्केट की जब बात करें तो शेयर मार्केट में भी ये बातें की जाती है कि आपको मनी मैनेजमेंट रूल के बारे में पता होना चाहिए कि किस तरीके से काम किया जाए। जैसे नॉर्मली एट सेगमेंट होते हैं, आठ हमारे कह सकते हो जो इंडस्ट्रीज होती है उनके अंदर डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक्स होते हैं, उनके अंदर पैसा लगाया जाता है। तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपका कह सकते हो जो पोर्टफोलियो है ना वो एक मैनेजमेंट तरीके से काम किया जाता है। स्ट्रैटेजीज प्रॉपर वे में काम करती है। जैसे कि म्यूचुअल फंड वाले होते हैं, उनकी स्ट्रैटेजीज होती है कि मुझे इतना पैसा यहाँ लगाना है, इतना पैसा मुझे यहाँ लगाना है, इतना यहाँ पे लगाना है। अगर कहीं पे एक जगह पे कोई फेल भी हो जाता है तो बाकी की दो जगह उनको प्रॉफिट दे जाती है। अब अगर हम बात करें केवल और केवल Forex market की, तो Forex market का कॉन्सेप्ट कुछ थोड़ा सा ना डिफरेंट होता है। डिफरेंट ये रहता है कि आपको पता है कि Forex market में जब हम काम कर रहे हैं, हम तो रूल नंबर वन यही बना के चल रहे हैं कि हम लोग 2024 में, आप में से देखो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस चीज़ के लिए लाइक मेरे साथ में जुड़े हुए हैं और मेरे ग्रुप के अंदर भी हैं, 2024 में हम केवल यूएसडी आईएनआर पे ही काम करने वाले हैं। और अगर हम अपने कैपिटल का साल के अंदर डबल भी कर लेते हैं, लाइक हंड्रेड परसेंट भी कर लेते हैं, तो हम उन लोगों से जो बैंक्स होते हैं उनकी बात करें, म्यूचुअल फंड्स की बात करें, जो लोग एसआईपी करते हैं उनकी बात करें, ठीक कॉमन सी बात आ जाती है, या डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स जो भी होते हैं उनसे आगे हम ग्रोथ कर पाते हैं। अब यहाँ पे मनी मैनेजमेंट कैसे फॉलो किया जाता है ये बात ध्यान रखिए। मनी मैनेजमेंट को फॉलो करने के लिए आपको जिस चीज़ के अंदर आप काम कर रहे हो ना उसके पूरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, आपका माइंडसेट क्लियर होना चाहिए। माइंडसेट क्लियर करने का तरीका क्या होता है उसको समझो। जैसे कि हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए लेके चलते हैं निफ्टी या बैंक निफ्टी। अब कॉमन सी बात है, आप कहते हो भाई मैं अच्छा हूं, आप किसी से तो कंपैरिजन कर रहे हो ना कि आप किससे अच्छे हो, तो हम यहाँ पे बात करते हैं किससे, निफ्टी बैंक निफ्टी से। देखो यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ जाती है कि यहाँ पर अगर आप काम करने जाते हो तो इंडिया में अगर बात करें, अगर सौ लोग काम करते हैं, सौ लोगों में से नब्बे लोग जो हैं वो लॉस करा रहे हैं।
ठीक। और अगर 10 लोग प्रॉफिट कमा रहे हैं तो प्रॉफिट कमाने वाला ऐसा करता क्या है, हम लोग वो चीज़ नोटिस क्यों नहीं कर रहे हैं। लाइक अगर हम देखें, अगर हम कॉपी भी नहीं कर पा रहे हैं जो सामने वाला इंसान कर रहा है, देन डेफिनेटली में काम करने का कोई भी अधिकार नहीं है। आप देखोगे एक दुकान खुलती है, अगर वो दुकान अच्छे से रन होना चालू हो जाती है ना, तो उसके पड़ोस वाला दूसरी खोल लेता है, देन तीसरी खोल लेते हैं, देन ऐसे करके पूरी दुकानें खुल जाती हैं और वो एरिया उन पर्टिकुलर शॉप्स के बारे में ही जाना जाता है कि भाई इस जगह पे ये प्रोडक्ट मिलता है। ऐसे ही तो होता है ना, आप कोई भी इंडस्ट्री देख लीजिए वो इस तरीके से वर्क करती है, क्योंकि वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं। ऐसे ही शेयर मार्केट में अगर ये दस परसेंट लोग पैसा कमा रहे हैं, और ये पैसा कहाँ से कमा रहे हैं, अगर वो बात हम ढंग से समझ लेते हैं और वो रीज़न क्या है, money management को कैसे वो यूज़ कर रहे हैं, अगर वो बात हम समझ लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल काउंट होता है। अभी नाइन्टी परसेंट की बात करें, ये गलतियाँ कहाँ पे करते हैं और टेन परसेंट क्या कर रहे हैं ऐसा जो प्रॉफिट कमाते हैं, उनको समझो। यहाँ पे सबसे पहली बात आती है कि जब हम काम करने के लिए आते हैं तो सबसे पहले हमें क्या चीज़ें चाहिए होती हैं। लोगों को लगता है कि हमें सबसे पहले पैसे की ज़रूरत है, बट एक्चुअल में बताना चाहूँगा स्टार्टिंग के टाइम में अगर आपके पास पैसे नहीं भी है ना, और मैं न कहता हूँ ना हो तो बेटर है। क्यों? अगर आपके पास पैसा होगा तो आप बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में आकर लाइक क्या करोगे, नुकसान पे नुकसान कराओगे। अगर आपको पैसा कमाना है तो पैसे कमाने के लिए पहले स्किल्स की बात की जाती है। यहाँ पे ध्यान दो, अगर हम निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करते हैं तो यहाँ पे एक लाख या दो लाख या तीन लाख के अंदर अगर आप काम करते हो तो कोई खास मूवमेंट नहीं ले सकते हो, क्योंकि एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट के अंदर अगर आप काम कर भी लेते हो तो कोई बहुत बड़ी मूवमेंट अगर आती है तभी आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा। उससे बचने के लिए आप कहोगे भाई मुझे पैसे की कमी पड़ रही है, तो आप क्या करोगे, ऑप्शन बाइंग करोगे। और जैसा कि मैंने बताया नाइन्टी परसेंट लोग जो कर रहे हैं वो यही चीज़ें कर रहे हैं। ठीक, यहाँ पे तो हम बात ही नहीं करते हैं, इसकी तो हम बात ही नहीं करते हैं। यहाँ पे अगर काम कर रहे हैं तो कौन लोग पैसा कमा रहा है, पैसा कमाने वाले कौन है, म्यूचुअल फंड वाले। म्यूचुअल फंड के पास किसका पैसा है, आप लोगों के द्वारा दिया हुआ पैसा प्लस बैंकिंग सिस्टम में जो पैसा होता है वो एक तरह से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया जाता है एक लिमिट के बाद। दूसरी चीज़ आ जाती है यहाँ पे कौन पैसा कमा रहा है, जो एसआईपी करने वाले होते हैं। देन यहाँ पे एफआईएस पैसा कमा रहे हैं, यहाँ पे डीआईएस पैसा कमा रहे हैं। क्यों कमा रहे हैं? बिकॉज ये लोग क्या कर रहे हैं, ऑप्शन सेलिंग। चलिए जी, अब हमारे पास ये चीज़ हो गई, एक डाटा मिल गया कि भाई प्रॉफिटेबल लोग क्या करते हैं और जो बेचारे नुकसान करा रहे हैं वो क्या करते हैं। देखो यहाँ पे भी एक्सेप्शनल केस होते हैं, हर जगह पे ऐसा नहीं है कि सबके सब सेम होता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात करने आ जाते हैं कि यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पे money management की जब बात की जा रही है ना, तो यहाँ पे money management डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मार्जिन की ज़रूरत पड़ती है, ये बात ध्यान रखिए। यहाँ पे मनी मैनेजमेंट रूल्स जो है ना वो बिल्कुल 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 डिफरेंट होने वाले हैं। तो यहाँ की बात करें, यहाँ पे क्या चीज़ें रहती हैं, यहाँ पे पैसे की जो ज़रूरत है वो बहुत ही लिमिटेड रहती है। ठीक, यहाँ पर अगर काम कर रहे हो तो यहाँ पे आपको सेफ्टी ज़्यादा रह जाती है, प्लस एवरेजिंग कहाँ करना है, मनी मैनेजमेंट कैसे यूज़ करना है, उसको समझने की बात आती है। तो इस तरीके से समझो। सबसे पहले बात आती है, मान लीजिए प्राइस अभी 83 चल रहा है और ये 83 चल रहा है, ये 83 है क्या, पहले तो इस चीज़ को क्लियर कर लो। अगर प्राइस अभी 83 चल रहा है तो मतलब एक dollar is equal to eighty three rupees. अब ये होता क्या है, जो हमारे बैंक अकाउंट में पैसा रखा है ना, एक्चुअल में ये उसी की वैल्यू है जो डेली डेली चेंज होती है, और उस डेली होने वाली चेंजेस के ऊपर हम लोग गेम प्ले करते हैं और इन्हीं लोगों को Forex ट्रेडर बोला जाता है। अब अगर ये चीज़ बेसिकली नीचे की तरफ आना चालू हो जाए, एक डॉलर इक्वल्स हो जाए मान लीजिए सेवेंटी, तो अब क्या है, आपको एक डॉलर के लिए कम पैसा चुकाना पड़ेगा। तो इसका क्या मतलब हुआ कि आप मजबूत हुए, आपकी करेंसी मजबूत हुई। और अगर आपको एक डॉलर के मुकाबले लाइक अगर आपको नाइन्टी रुपीज चुकाना पड़ जाए तो आपको ज़्यादा पैसा चुकाना पड़ेगा एक डॉलर के मुकाबले। तो यहाँ पे क्या है, ऊपर गया तो हमारे देश की करेंसी कमजोर होगी। अभी जो नंबर है ना, ये वही है जो आपके और मेरे बैंक अकाउंट में जो पैसा रखा है ना, उसकी वैल्यू डेली चेंज होती है। अगर कोई इंसान सोच रहा है मेरे अकाउंट में भाई दस लाख रुपए पड़े हुए हैं, ठीक है, लाइक मेरे अकाउंट में दस लाख पड़े हुए हैं, एंड इस कंडीशन में आपको क्या लगता है कि आपने यहाँ पे डाले और वो दस दिन बाद बीस दिन बाद देखोगे आप क्या सेम रहने वाले हैं? कतई भी सेम नहीं रहने वाले हैं। उसकी वैल्यू डेली चेंज होती है और चौबीस घंटे पाँचों दिन जो मूवमेंट्स होती हैं उन मूवमेंट्स के तहत उनकी वैल्यू चेंज होती रहती है। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है, वैल्यू होती कितनी चेंज है इस पे ध्यान दें। अगर आपको बताना चाहूँ तो मंथली बेसिस पे, अगर मैं मंथ की बात करूँ तो मंथली बेसिस पे अगर आप देखोगे तो ओवरऑल जो ट्रेंड रहने वाला है, यूएसडी आईएनआर की बात करें, जो ट्रेंड्स हैं बेसिकली वो अप साइड पे मूवमेंट करने के रहते हैं। दूसरी चीज़ आ जाती है, अगर हमें काम करना भी है तो हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम के ऊपर जब चेक करेंगे कि क्या मूवमेंट्स हो सकती है, कितनी रेंज हो सकती है, तो आप नोटिस करोगे कि वन मंथ के अंदर, नॉर्मली वन मंथ के अंदर यूएसडी आईएनआर के अंदर स्पेशली जो मैं काम करना चाहता हूं जिसके अंदर, उसके अंदर मूवमेंट कितनी होती है, नॉर्मली फोर्टी पैसे से लेकर फिफ्टी पैसे तक की पर मंथ मूवमेंट होती है, ठीक, पर मंथ मूवमेंट काउंट होती है। अब यहाँ पे कैसे strategy यूज करें, कैसे money management की strategy यूज करें कि यहाँ पे हमें लॉसेज होने के चांसेस ना के बराबर काउंट हो। आइए समझाता हूँ। सबसे पहली बात है, अगर प्राइस मेरा मान लीजिए मैंने देखा मंथ के बेसिस पे, मैं मंथ के बेसिस पे गया कहाँ पे, एनएसई के ऊपर। जाने के बाद मैंने आइडेंटिफाई किया कि भाई जैसे अभी फरवरी मंथ चल रहा है तो फरवरी मंथ की मंथ की आखिरी एक्सपायरी मतलब मंथली एक्सपायरी के अंदर मैं चेक करूंगा कि मेरा सपोर्ट जोन क्या है और चेक करूंगा मेरा रेजिस्टेंस जोन क्या है। ठीक, पहली चीज मेरे माइंड में ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए, कैसे एनएसई के डाटा को देखते हुए, जिसमें हम ओपन इंटरेस्ट को देखते हैं, ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से आइडेंटिफाई करते हैं कि भाई जैसे ऊपर का रेंज जो है वो 83.50 मेरा ये जो दिखा रहा है ना, ये हायर जोन है, मतलब मेरा रेजिस्टेंस जोन हो सकता है। और नीचे की बात करें मेरा सपोर्ट जोन जो काउंट हो रहा है मान लीजिए वो 83 काउंट हो रहा है। ठीक, मैंने इस तरीके से मंथली आइडेंटिफिकेशन कर ली। करने के बाद में स्टेप नंबर टू हम क्या करेंगे, स्टेप नंबर टू देखेंगे प्राइस कहाँ पे चल रहा है। अभी मान लीजिए मैंने देखा मेरा प्राइस चल रहा है 83.1200। तो यहाँ पर क्या है, अगर मैं देखता हूँ यहाँ पे मैंने चेक किया कि भाई मेरा प्राइस यहाँ पर है और मैंने ये चीज़ नोटिस की कि जो मंथली बेसिस पे मेरा जोन है, लाइक मेरा हायर जोन और लोअर जोन, ये मेरा हायर जोन जहां तक जाना चाहिए, ये मेरा लोअर जोन की भाई मेरा सपोर्ट जोन है। तो यहाँ पे नोटिस करोगे तो ये मूवमेंट जो होती है कुछ इस तरीके से रहने वाली है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, या फिर क्या होने वाला है, अगर यहाँ से यहाँ तक नहीं ओपन होने वाला है तो यहाँ से मूवमेंट आएगी और आने के बाद में यहाँ से ब्रेक करने की कोशिश करेगी, सिंपल सी बात है। और नेक्स्ट जो नीचे का मेरा सपोर्ट जोन है, सपोर्ट नंबर टू, वहाँ तक की हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि प्राइस वहाँ तक जाने की कोशिश करे। क्यों? जैसे ही सपोर्ट ब्रेक हो जाता है देन वो वहाँ पे उस पर्टिकुलर टाइम पर क्या बन जाता है, वो वहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह वर्क करने चालू कर देता है। बट अभी के लिए जब तक हम देख रहे हैं कि ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से अभी भी 83 ही प्राइस है। देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ, काफी लोग ना ये गड़बड़ कर देते हैं कि जैसे ही ब्रेक हुआ ना बस भागो, मतलब ऐसा सीन रहता है। आप लोग गलती पता है क्या करते हो, आप लोग गलती ये कर रहे हो कि 83 बताया गया है सपोर्ट जोन, तो 82 पॉइंट मान लीजिए 90 भी आ जाता है ना, तो इंसान डर जाता है और कहता है भाई ये तो सपोर्ट ब्रेक हो गया। बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। बात ध्यान रखो, जो ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से जो यहाँ पे पोजीशंस बनी होती हैं उसके हिसाब से आप देखोगे तो अंदाजा आपको लगेगा कि अभी की बात करें तो अभी जो हमारा प्राइस है फ्यूचर का वो सपोर्ट जोन के पास घूम रहा है, तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि जब ये नीचे से ऊपर की तरफ रॉकेट होना चालू होगा तो उस कंडीशन में हम लोग इस मूवमेंट को कैच करने के लिए इस पर्टिकुलर ट्रेड के अंदर होने चाहिए। पता लगा आप हो ही नहीं उस ट्रेड के अंदर, उस कंडीशन में क्या होने वाला है, आपके हाथ से वो एक बड़ा वाला मूवमेंट जो है वो मिस हो जाएगा कि मूवमेंट जो आनी थी यहाँ तक की जानी थी। क्लियर हुआ? दूसरी चीज आ जाती है, अगर यही चीज मैं बोलूं ऊपर की तरफ से होती, ऊपर की तरफ से मींस कैसे, अगर प्राइस मेरा यहाँ पर ना चलकर अभी के टाइम पर मेरा प्राइस कहाँ पे चल रहा होता, वो यहाँ पे चल रहा होता कि भाई 83.4200। सो इस कंडीशन में मुझे दिख रहा है कि भाई हाई चांस है कि प्राइस यहाँ से यहाँ तक जाए और उस कंडीशन में वहाँ से वापस रिवर्सल करके अपने सपोर्ट जोन तक जाने की कोशिश करे। यही तो रूल कहलाता है। अब अगर ये ब्रेक हो जाता है, ब्रेक होने पर मेरा ओपन इंटरेस्ट के अंदर मुझे चेंजेस दिखाई देते हैं कि अभी जो रेजिस्टेंस जोन मेरा जो था वो 8350 था, अभी रेजिस्टेंस जोन में चेक कर रहा हूं तो वो 8375 के ऊपर मेरा ओपन इंटरेस्ट शिफ्ट हो चुका है। देन उस कंडीशन में मैं बोलूंगा कि मेरा जो अभी सपोर्ट है, सपोर्ट नंबर वन, वो 8350 काउंट हो रहा है। यहां पर गड़बड़ क्या होने वाली थी, यहां पर गड़बड़ ये होने वाली थी कि जब मंथली बेसिस पे अगर प्राइस मुझे ऐसे दिखाई देता है कि मेरा 83.4200 प्राइस चल रहा है, तो मैंने मान लीजिए यहाँ पे बाय पोजीशन बना ली, बट मुझे पता है कि मेरा जो टारगेट है वो मैक्सिमम 8350 होगा क्योंकि मेरा फर्स्ट रेजिस्टेंस जोन 8350 काउंट हो रहा है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, अगर मैंने यहाँ पे लाइक एक महीना आ गया, मैंने क्या किया, मैंने मार्च मंथ का बाय किया, तो मैं यहाँ पे आने पर क्या करूंगा, यहाँ पे जो सेल करूंगा वो कौन से मंथ का करूंगा, मैं वो फेब मंथ का करूंगा। मतलब हम दूर वाले को बाय करते हैं और पास वाले को सेल करते हैं। रीजन बड़ा सिंपल सा है, अगर सोचो ये लेवल ब्रेक हो जाता है और नेक्स्ट जब हम ओपन इंटरेस्ट चेक करते हैं तो सपोर्ट जोन हमारा 8350 काउंट होता है और रेजिस्टेंस जोन 83.75 काउंट होता है। उस कंडीशन में क्या होने वाला है, प्राइस ऊपर भागेगा, तो आप क्या कर सकते हो, अपनी सेल वाली ट्रेड को एग्जिट कर सकते हो। बाकी अगर वापस वो रिवर्सल मूवमेंट करना चालू कर देता है, उस कंडीशन में आप पूरा रिवर्स मूवमेंट कैच करोगे, जिसमें सेल वाली साइड पर आप सेम प्रॉफिट गेन करोगे, नीचे बॉटम पे आने पर आप क्या करोगे, यहाँ पे बाय वाली ट्रेड को खुला छोड़ोगे और अपना आराम से नीचे से ऊपर तक की जो मूवमेंट है उसको एंजॉय करने की कोशिश करोगे। ये चीज़ हो गई। अब बात आती है एवरेजिंग करें तो एवरेजिंग कहाँ पे कर सकते हैं। देखो एवरेजिंग की बात की जाए तो एवरेजिंग करने का रूल काफ़ी तरीके से डिपेंड करता है आपके फंड के ऊपर भी कि मान लीजिए आपके पास फंड कितना है। अगर आपके पास फंड कम है देन उस कंडीशन में एवरेजिंग के रूल्स डिफरेंट होने चाहिए। अगर फंड थोड़ा ज़्यादा है देन उस कंडीशन में एक अपॉर्चुनिटी की तरह आप एवरेजिंग को यूज़ कर सकते हो। कैसे समझिए, अगर प्राइस मेरा अभी सपोर्ट जोन के पास खड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे अप्रोक्स चल रहा है मेरा 83.15 चल रहा है। मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे बाय ट्रेड ली, ठीक। बाय ट्रेड लेने पर क्या हुआ, नीचे की तरफ लुढ़क गया। तो मैंने चेक किया भाई मेरा सपोर्ट नंबर वन जो काउंट हो रहा है वो 83 है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, फिर से अभी मान लो मैंने यहाँ पे 10 लॉट में काम किया था, मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैंने यहाँ पे फिर से 10 लॉट ऐड कर लिया। अब कुछ लोग कहेंगे डबल कर रहे हो, भाई ये 10 लॉट है, कल को अगर यहाँ पे 100 लॉट होते तो मैं यहाँ पे 10 थोड़ा ना करता, यहाँ पे मैं क्वांटिटी को क्या करता, नॉर्मली जो क्वांटिटी होती है अगर 100 लॉट होते तो मैं यहाँ पे 25% लाइक 25 लॉट ऐड कर लेता, इतना कर सकता था। कॉमन सी बात आ जाती है, आपको अपने फंड के हिसाब से भी आइडेंटिफाई करना है कि मेरे लिए एवरेजिंग कितनी सही रहेगी। आपके लिए ध्यान रखो, अगर आप फर्स्ट ट्रेड के अंदर ट्रेड लेते हो तो 20% फंड यूज होना चाहिए ओनली, ठीक है, फर्स्ट ट्रेड लेते हो तो। अगर उसके बाद में फिर एवरेजिंग करने की जरूरत आती है तो आप फर्स्ट एवरेजिंग के अंदर, मतलब सेकंड टाइम जब एंट्री होगी ऐसे सपोर्ट जोन पे, देन 5% फंड यूज करो। देन इसी के साथ में थर्ड टाइम अगर एवरेजिंग करनी पड़े देन 5% यूज करो। फोर्थ टाइम करना पड़े तो भी 5% यूज करो। और मैं आपसे कह सकता हूँ फोर टाइम से ज़्यादा पे तो एवरेजिंग करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। आपकी क्वांटिटी मान लीजिए यहाँ पे क्या थी, 100 क्वांटिटी थी, यहाँ पे फिर आपने 5% के हिसाब से देखा, वहां पे आपने अपने फंड के 5% के हिसाब से काउंट किया, तो मान लीजिए यहाँ पे 20 ऐड हुई, फिर यहाँ पे 20 ऐड हुई, फिर यहाँ पे 20 ऐड हुई, तो आपका जो एवरेज प्राइस है ना, जो यहाँ पे आपने बाय किया था, वो खिसकते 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 बिल्कुल यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ से जब हल्की सी भी मूवमेंट आएगी तो आप क्या करोगे, सबसे पहले अपनी बड़ी क्वांटिटी है उसको पूरे को एग्जिट करोगे। एग्जिट करने पर जो मैनेजेबल क्वांटिटी होगी, जिसको देखकर आपको पैनिक ना होता हो, उस क्वांटिटी में आप नॉर्मल एंटर करके नीचे से ऊपर तक का प्रॉफिट गेन करने की कोशिश करोगे। एंड इतनी भी चीज अगर आप नहीं कर पा रहे हो ना, देन उस कंडीशन में आप ट्रेड मत करो। मैं आपको इतनी सी बात बोलना चाहता हूं। मैंने आज देखा, आज मेरे पास एक मैसेज भी आया, एक क्लाइंट है, उनकी बात की जाए, भाई आपका चार साढ़े चार लाख का फंड था और आप यहाँ पे 200 क्वांटिटी में काम कर रहे हो या 100 क्वांटिटी में काम कर रहे हो, देखो फिर तो आप खुद कह रहे हो ना मार्केट को आ बैल मुझे मार, मतलब कॉमन सी बात आती है ना। आप खुद कॉमन सेंस लगाइए, आपको अगर एवरेजिंग रूल नहीं आते हैं, आप अपनी साइकोलॉजी को डेवलप नहीं कर पा रहे हो, सोचो यहाँ पे प्राइस है, ठीक है, रेजिस्टेंस जोन के पास प्राइस है, तो इस कंडीशन में अगर मैंने बाय भी किया होता तो क्या मैं यहाँ पे 100 लॉट में बाय करूंगा? नहीं, यहाँ पे मैं क्या करूंगा, अपनी क्वांटिटी को कम रखूंगा। क्यों रखूंगा? अगर मैं यहाँ पे 50 रखता हूं और ये नीचे गिरना चालू हो जाती है तो सपोर्ट जोन तक आते आते मैं यहाँ पे दो बार एवरेज करने की क्षमता रख पाता हूं। सोचो मेरे पास पैसे ही नहीं होंगे तो उस कंडीशन में मुझे क्या होगा, वहां पे ह्यूज लॉसेस देखने के लिए मिलना तय है। तो ये चीज भी आपको दिमाग में रखनी है कि ओवरऑल मंथली बेसिस पे जो प्राइस चल रहा है, क्या वो रेजिस्टेंस के पास पड़ रहा है ज्यादा या फिर वो सपोर्ट के पास ज़्यादा नज़दीक पड़ रहा है। अगर वो सपोर्ट के पास ज़्यादा नज़दीक पड़ रहा है तो आप अच्छे से उसको लाइक बड़ी क्वांटिटी में काम कर सकते हो, क्योंकि हाईली चांस है कि मंथली बेसिस पे ये वापस रिवर्सल कर जाएगा और बहुत ईजिली हो भी जाता है। ओवरऑल ट्रेंड अप है तो डरने की कोई बात नहीं आती। पैनिक तब आता है जब आपकी क्वांटिटी इतनी ज़्यादा होती है कि आप उसको मैनेज ही नहीं कर सकते हो। उस कंडीशन में पैनिक मुझे भी आएगा। सोचो मेरी क्षमता है कि मैं 200 लॉट के अंदर काम कर सकता हूँ और मैं ज़बरदस्ती इसके पीछे जीरो लगा लूंगा ना, तो आप खुद हिसाब लगा सकते हो। अगर 10 पैसे की मूवमेंट आती है तो 10 पैसे की मूवमेंट के अंदर यहाँ पे हम लोगों को पता है क्या होगा, 10 पैसे की मूवमेंट में 2 लाख रुपीस का प्रॉफिट लॉस दिखाई देगा। और इसी चीज में अगर आप सोचो मैं यहाँ पे केवल 20 लॉट में काम कर रहा होता तो मुझे यहाँ पे 2000 का प्रॉफिट लॉस दिखाई देता। तो अगर मेरी अभी जो साइकोलॉजी है, जो माइंडसेट है, या फिर कह सकते हो काम करने की क्षमता है, वो 2000 का प्रॉफिट लॉस देखने की है, तो क्यों आप 2 लाख वाले के साथ पंगा लेना चाहते हो? सोचने की बात है। इसी मार्केट में कोई इंसान 2 लाख का प्रॉफिट लॉस देख रहा है, उसके लिए वो नॉर्मल बात है। इसी मार्केट में कोई इंसान 2000 का प्रॉफिट लॉस देख रहा है और उसके लिए वो नॉर्मल बात है। इसी मार्केट में कुछ इंसान ऐसे हैं जो 200 रुपए के प्रॉफिट लॉस के साथ ही खुश हो जाते हैं, क्योंकि अब भी उनकी जो डेवलपमेंट है, उनकी जो साइकोलॉजी है, स्किल सेट है, वो अभी 200 रुपए वाला है। जिसका 2000 वाला हो जाएगा वो 2000 का प्रॉफिट लॉस देख पाएगा, जिसका 20,000 का हो जाता है वो 20,000 वाला देख पाता है। और ये जो देखने की क्षमता है ना, वो कुछ इस तरीके से बढ़ती है, धीमे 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 बढ़ते बढ़ते यूं बढ़ती है। ऐसे करके ध्यान रखना, क्यों बढ़ती है, ताकि आपके माइंड में जब साइकोलॉजी डेवलप होती है कि मैं कर क्या रहा हूं, अब मुझे पता है भाई, मैं पता है सपोर्ट जोन के पास मार्केट खड़ी हुई है, तो इस कंडीशन में मुझे डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि मुझे एवरेजिंग अगर करनी पड़ेगी ना तो सपोर्ट ब्रेक होगा, तो मैं तो चाहता हूं ब्रेक हो जाए ना। कॉमन सी बात है। सोचो यहाँ पे मार्केट है, अभी मैंने यहाँ पे काम किया, यहाँ पे आते आते मैंने प्रॉपर सपोर्ट जोन पे एवरेजिंग किया। आज भी जैसे देखा जाए तो 829000 इस पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर मैंने अपनी कुछ क्वांटिटी ऐड की। चलो अब क्या है, अगर ये नीचे गिरना चालू हो जाता है तो कॉमन सी बात है मैं पैनिक में नहीं आऊंगा, क्योंकि मैंने बिल्कुल प्रॉपर जगह पे ही तो एंटर किया था और एंटर करने के बाद मैंने एवरेजिंग करते करते अगर सपोर्ट नंबर 2 तक प्राइस चला भी गया तो मेरे लिए एक बेनिफिट वाली चीज होगी। क्यों? जब मैं नीचे से ऊपर तक के प्रॉफिट को लेने के लिए तैयार बैठूंगा ना, तो वो एक बड़ा प्रॉफिट देखने के लिए मुझे मिलने वाला है। अब जब मार्केट नीचे जाएगी मेरे भाई, तभी तो आप उसमें एंटर कर पाओगे ना। अगर मार्केट सोचो रेजिस्टेंस के पास ही घूमती जा रही है तो आप एंटर क्यों करोगे, पागल थोड़ा ना हो। आप वहां पे क्या करोगे, काउंटर ट्रेड यूज करने की कोशिश करोगे कि मार्केट नीचे गिरेगी तो मैं सेल वाली साइड पे प्रॉफिट गेन करूंगा। सेल केवल नहीं करना होता। कोई सोचे कि भाई ये बंदा सेल क्यों नहीं करवाना चाहता, रीजन है क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड अप है और ट्रेंड के अगेंस्ट जाके काम करना सबसे बड़ी मूर्खता वाली चीज हो जाती है। और कोई भी ऐसा सब्सक्राइबर जो ऐसी करने की सोच रहा है मेरा, प्लीज मत करो, क्योंकि मैंने यहाँ पे बहुत बार देखा है कि जब यूएसडी एनआर में मूवमेंट आने का मन होता है ना मेरे भाई, तो वो दिन के अंदर 30 पैसे 40 पैसे की मूवमेंट कर देगा और आप वहां पे उस मूवमेंट को खो दोगे। देन उस कंडीशन में आपको सबसे ज्यादा बुरा लगने वाला है। अगर आपकी क्वांटिटी ज्यादा है तो आप अपनी क्वांटिटी कम कर लो। जब आपको लगे हाँ इतना तो मैं मैनेज कर सकता हूं, समझ रहे हो। अभी की बात करूं ना, मैं अगर अपनी बात करूं, मैं 200 लॉट, 400 लॉट भी, 500 लॉट भी मैं ऐसे फील करता हूँ इट्स ओके, मैनेज कर लेंगे, देख लेंगे। अब ये देख लेंगे वाला वर्ड जो आता है, अगर आपके माइंड में आ रहा है कि 500 लॉट है देख लेंगे, 300 लॉट है देख लेंगे, देन आप, आप उसके लिए लाइक आपको हैबिट हो चुकी है कि आप इतनी चीजें इतने प्रेशर को मैनेज कर पाओ। बट सोचो मैं यहाँ पे 50 लॉट में काम कर रहा हूँ ना, तो 50 लॉट में भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। कॉमन सी बात है, अगर आपको 50 लॉट में पैनिक हो रहा है इसका मतलब अभी आपकी जो क्षमता है वो अभी ग्रो नहीं कर पाई है। तो ये बात आपको समझनी है। और रही बात रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट पे, money management की बात करें तो आपको जब आप सपोर्ट जोन के पास में एंटर करते हो तो हाई क्वांटिटी में करोगे तो ठीक है, देन उसके बाद में 5% का रूल इंप्लीमेंट कर सकते हो। जब भी नीचे वाले सपोर्ट्स आते हैं तो 5% फंड को यूज करके जितने भी लॉट आपके आते हो उसको यूज कर लीजिए। आप नोटिस करोगे कि आप अगर 4 बार भी एवरेज कर लेते हो, मैं कहता हूं 5 बार भी एवरेज कर लेते हो, तो आपका जो टोटल फंड यूज होगा वो 50% से ज्यादा फंड यूज नहीं होगा। ये बात ध्यान रखो। और बचा हुआ जो 50% फंड है उसकी मैं बात करूं तो अगर हमें कभी इमरजेंसी में जरूरत पड़ जाती है, कोई ऐसी न्यूज़ आ जाती है, पहली बात तो ऐसी कुछ न्यूज़ है नहीं तो डरने की कोई बात नहीं है। बजट का इंपैक्ट था, वो इंपैक्ट आएगा और आने के बाद में वो सिंपल सी बात है नॉर्मल हो जाता है जब भी मार्केट नीचे की तरफ ज़्यादा जाती है। ठीक है, इसका मतलब क्या है, हमारा आईएनआर मजबूत हो रहा है। अब जब आईएनआर मजबूत होता है तो जो वहाँ पे लाइक यूएसए की बात करें, लाइक डॉलर की बात करें, वहाँ पे जो फेडरल रिजर्व होती है उसके कान खड़े होते हैं कि यार ये तो आईएनआर मजबूत हो रहा है। वहाँ की जो कंपनीज है वो भी तो देखेंगी ना कि हमें आईएनआर जो है बेसिकली मजबूत हो रहा है, तो कॉमन सी बात आ जाती है हमारा डॉलर कमजोर हो रहा है, यही तो बात आती है। तो फेडरल रिजर्व जो होती है वो भी कुछ ना कुछ पॉलिसीज क्रिएट करना चालू कर देती है। पॉलिसीज बहुत तरीके की हो सकती है, जैसे कि लाइक ऑयल्स की बात करें, ऑयल का प्राइस बढ़ाना है घटाना, लाइक प्राइस बढ़ेगा तो हमें ज़्यादा डॉलर पे करने पड़ेंगे, डॉलर की मांग बढ़ेगी तो डॉलर की वैल्यू खुद ब खुद बढ़ जाती है। इस पर बहुत सारी चीज़ें निर्भर करती है, बात ध्यान रखना। यहाँ पे जो ये बंदे बैठे होते हैं ना फेडरल रिजर्व के अंदर, जो इस चीज़ को मैनेज करते हैं, डॉलर की वैल्यू कितनी ऊपर कितनी नीचे कहाँ तक रहनी चाहिए, ये चीज़ ध्यान आती है। अगर ये ज़्यादा नीचे आ जाएगा, यूएसडी आईएनआर ज़्यादा नीचे आ जाएगा, तो इसका मतलब है फेडरल रिजर्व एक्टिवेट हो जाती है। और अगर ये सोचो ऊपर की तरफ भागना चालू हो जाए, बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाए, इसका मतलब क्या है कि डॉलर मजबूत हो गया है, आईएनआर कमज़ोर हो गया है, तो उस कंडीशन में ऊपर की तरफ कौन खड़ा हो जाता है, आरबीआई आके खड़ी हो जाती है कि मालिक नीचे चलो, ठीक है। और ऐसे ही ज़्यादा नीचे चला जाता है तो यहाँ पे फेडरल रिजर्व खड़ी हो जाती है कि मालिक थोड़ा सा ऊपर चलो, मैनेज करके चलो, समझ रहे हो। तो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट रहता है जब हम काम करते हैं। बाकी money management के अंदर ये बात ध्यान रखना, जब भी एंटर करो 20% फंड से ज़्यादा यूज़ मत करो। फर्स्ट एवरेजिंग पे 5% यूज़ कर लो, सेकंड एवरेजिंग पे फिर 5% यूज़ कर लो, थर्ड एवरेजिंग पे फिर 5% कर लो, फोर्थ एवरेजिंग पे फिर 5% कर लो। आप नोटिस करोगे कि आपका जो फंड है वो कितना फंड यूज़ हुआ, आप खुद हिसाब लगा सकते हो। 40% 45% फंड आप यूज़ करोगे, देन आपको तब भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपका जो वहाँ पे फंड 60% अभी भी बचा पड़ा है वो आपकी लाइक काउंटर ट्रेड करने में मदद करेगी, ठीक है। आपको बिल्कुल बॉटम पे अगर आपको अपॉर्चुनिटी दिखती है, कोई न्यूज़ आने वाली है, पता है आपको, तो वहां पे आप अपने 60% को भी यूज करने की कोशिश में आ सकते हो। क्यों? क्योंकि आपके पास फंड अवेलेबल है। लोग गलती क्या करते हैं भाई, मैंने बताया ना, चार लाख पचास हजार का अगर किसी का फंड है, पहली बात तो मैं आपको बताता हूँ, जब किसी का पांच लाख का फंड होता है ना, मैं खुद बोलूँ आपको तो पांच लाख के फंड पे मैं उसको अलाउ करता हूँ कि आप फिफ्टी लॉट के अंदर काम करो, कोई दिक्कत की बात नहीं आती। मतलब आपने एक लाख रुपए का फंड यूज़ किया है और आपके चार लाख रुपए अभी भी खाली बैठे हुए हैं, तो आपके माइंड में ही रहता है कि भाई मैंने प्रॉपर money management को फॉलो किया। अब क्या है, सोचो फर्स्ट एवरेजिंग करने की जरूरत पड़ी मुझको, तो भाई चार लाख पड़े हुए हैं मेरे पास में, मैंने क्या किया फाइव परसेंट इसका देखा, मैंने यहाँ पे दस लॉट के अंदर फिर से एंटर कर लिया। सिंपल सी बात है। सेकंड एवरेजिंग की बात करें, सेकंड की बात करें तो सेकंड के अंदर फिर से मैंने देखा तो मैंने यहाँ पे लाइक दस लॉट, दस लॉट, दस लॉट और दस लॉट, चार बार एवरेजिंग किया ना, तो भी जो मेरा प्राइस होगा, मान लो यहाँ पे प्राइस एवरेजिंग प्राइस बाइंग जो था यहाँ पे, ये खिसकते खिसकते नीचे आ जाएगा और इतना नीचे आ जाएगा कि जैसे ही हल्की सी भी मूवमेंट आएगी ना यूएसडीएनआर के अंदर, तो आपका पूरा जो नुकसान था वो नुकसान तो छोड़ो, ऊपर से प्रॉफिट में आप वहाँ पे खड़े हो जाओगे, क्योंकि आपने अपने फंड को प्रॉपर वे में मैनेज किया। अब कोई इंसान अगर ऐसी बेवकूफ़ी करेगा, देखो मैं इसको बेवकूफ़ी बोलूंगा या तो इसको लालच बोल सकते हो, मैं लालच ही बोलूंगा, लालच ही हुआ ना। आप सोचो आपके पास में साढ़े चार लाख का फंड है और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा, आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। देखो मैं यहाँ पे किसी की सबकी तारीफ करने तो बैठा नहीं हूँ कि तालियां बजाओ मैं तारीफ कर रहा हूँ। मेरा काम है अगर आप गलत कर रहे हो तो कॉमन सी बात है उसको बता देना, और आपका काम है अगर मैं कुछ गलत कर रहा हूँ तो उसको बता देना कि भाई ये वाला कॉन्सेप्ट गलत बता दिया। ध्यान दो, अगर आपका साढ़े चार लाख का फंड है, आपने क्या किया, आपने दो सौ लॉट के अंदर ट्रेड डाल दी, और ट्रेड भी कहाँ डाली पता है आपको, यहाँ पे लाइक ऐसे ट्रेड भी यहाँ ऊपर से डाल रखी है, नीचे आते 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 बैठे हैं मुंह खोल के, कॉमन सी बात है। ये बात भूल गए कि 200 लॉट्स हैं और केवल साढ़े चार लाख का फंड है। 200 लॉट का मतलब होता हो जाता है आपने चार लाख रुपए का फंड तो यूज ही कर लिया मेरे भाई, बचे कितने, पचास हजार रुपए। अब ये पचास हजार क्या कहेंगे, मालिक हमको भी क्यों यूज किया था, हमें भी दिलवा दो ना, हम भी यूज हो जाते हैं, हमें क्यों बिठा रखा है यहाँ पे। तो उस कंडीशन में आपको वहां पे ह्यूज लॉसेस देखने के लिए मिलने वाले हैं, और मैं तो कहता हूं मिलने भी चाहिए, क्योंकि आपने मार्केट की इज्जत नहीं की, आपने मार्केट के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं किया, अपनी खुद की एक स्ट्रैटेजी जो money management होनी चाहिए उसको फॉलो ही नहीं किया। कोई इंसान फाइव लाख के साथ काम कर रहा है और वो क्या, देखो मैं यहाँ पे फिर बोलता हूँ, ये लाइन ध्यान रखना, फाइव लाख के साथ अगर काम कर रहा है कोई इंसान और मंथली अगर वो फाइव परसेंट भी निकाल लेता है, फाइव परसेंट बैठता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, भाई ये इतनी अच्छी रकम होती है, साल भर में आपका अकाउंट सिक्सटी परसेंट लाइक दो तीन लाख का प्रॉफिट दिखाता है साल भर में। आप ये बताइए आपको कौन सा बैंक पांच लाख के ऊपर दो लाख या तीन लाख रुपए का प्रॉफिट कमा के दे रहा है, मुझे बस इतना बता दो। अगर आप सोच रहे हो कि महीने में पांच लाख के ऊपर पांच लाख कमाना चाहता हूं, तो आप गलत बिजनेस में आ गए हो। यहाँ पे क्या होगा, आपके पांच लाख भी छीन लिए जाएंगे, क्योंकि आपके पास में समझ नहीं है। पैसा क्या करता है शेयर मार्केट में, ना समझ इंसान की जेब से समझदार इंसान की जेब में ट्रांसफर होने का एक बहुत ही अच्छा कह सकते हो मशीन जो है उसको क्या बोलते हैं, शेयर मार्केट। इस बात को दिमाग में बिठा लीजिए। अगर आप ये चीज सोच रहे हो कि भाई पैसा जाता ही जाता है, नहीं आता भी है, बस आपको क्या करना है, अपनी स्किल को इंप्रूव करना है, प्लस अपने माइंडसेट को इंप्रूव करना है। मैंने अभी कहीं पे पढ़ा भी है कि अगर एक अच्छा ट्रेडर है तो वो रियल लाइफ में भी एक अच्छा इंसान होगा, प्लस अच्छी तरीके से अपनी लाइफ को मैनेज करना उसको आता होगा। अब मुझे समझ में आ रहा है कि क्यों लाइक ऐसा इंपैक्ट देखने के लिए मिला। ये बात सच है, अगर आप प्रॉपर वे में मनी मैनेजमेंट या फिर अपनी लाइफ मैनेजमेंट ही नहीं कर पा रहे हो कि मैं किस टाइम, कुछ लोग ऐसे हैं सुबह दस बजे तो सो के उठते हैं, फिर कहते हैं मुझे ट्रेड नहीं मिल पाई। कैसे मिलेगी मालिक, मार्केट है वो, कोई आपके पापा की जागीर थोड़ा ना कि आप कहोगे पैसा तो मिल जाएगा। वही चीज़ यहाँ पे आती है। तो रूल्स अगर आप अपने लिए बनाने के लिए तैयार हो देन मार्केट पैसा देने के लिए आपको तैयार है, बाकी तो फिर तो मेरे भाई कुछ नहीं हो सकता। ये बात ध्यान रखना। अगर कोई फिफ्टी थाउजेंड कमाना चाहता है फाइव लाख के ऊपर तो आपसे ना हो पाएगा। आराम से तीन परसेंट भी कमा लो यार, तीन परसेंट भी पंद्रह हजार बैठते हैं लोग, पंद्रह हजार के लिए बेचारे नौकरी करते हैं। शुक्र बनाओ ऊपर वाले का कि उनको, उन्होंने आपको फाइव लाख रुपीज की क्षमता प्रदान की है कि हाँ भाई तुम पांच लाख है तुम्हारे पास, तो पांच लाख से पंद्रह हजार बना रहे हो। ये बेचारा एक आदमी नौकरी करने जाता है और करने भी नहीं जाता, चलो छोड़ो मैं कहता हूँ पचास हजार कमाता होगा, बहुत अच्छा, कोई कहेगा कम बता रहे हो, पचास हजार कमाता होगा भाई, पचास हजार कमाने के बाद ना वो पंद्रह हजार बचा पाता है बस। क्या बचता होगा सोचो, उसके खाने के खर्चे, फैमिली, बच्चे, ये वो, उधर इधर सब जगह से पंद्रह हजार बचा पाता है। और अगर आप घर में बैठ के बिना कोई खास खर्चे किए, बिना कोई टाइम लगाए अगर पंद्रह निकाल रहे हो ना तमीज से, भाई इज्जत से ले लो, ठीक है, मार्केट है इतना ही देती है, पांच लाख के ऊपर पंद्रह बीस पच्चीस हजार बन रहे हैं ना, तो वो बहुत ही अच्छी एक पॉजिटिव लाइक रिटर्न काउंट होती है। I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। एवरेजिंग करने का रूल बड़ा सिंपल सा था, आप अगर करना चाहो तो करो, नहीं करना चाहते हो फॉलो तो मत करो, आपकी पर्सनल चॉइस होती है, क्योंकि करोगे तो आप वही जो आपको करना होगा, क्योंकि दूसरे की सुनने पर क्या होता है, ईगो हर्ट हो जाता है। देखा है मैंने काफ़ी सारे लोगों का हो जाता है कि हम तो ये वाली स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहे हैं, भाई करते रहो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। हर किसी की अपनी अपनी माइंडसेट होता है, अपना अपना सोचने का तरीका होता है। सो इसी के साथ मैं आज की वीडियो बंद करता हूँ। I wish की money management strategy के अंदर मैंने आपके जो कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश की, स्पेशली साइकोलॉजिकल टॉपिक ज़रूरी हो जाता है। नॉर्मल कोई स्ट्रैटेजी ऐसा नहीं है कि नंबर से हर किसी का डिफाइन हो सकता है डिफरेंट डिफरेंट। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप मैसेज कर सकते हो। सेकंड है मेरी ये वेबसाइट है Explosive trades dot in. आप इस वेबसाइट पे जाके इजीली कंटिन्यू कर सकते हो एंड चेक कर सकते हो कैसे करेंसी मार्केट में काम किया जाता है। ये सारी चीज़ें मैंने नीचे अपडेट करके आपको दी है, प्लीज़ उसको जाके चेक करो।
नीचे लिंक में डाला हुआ है। प्लस मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है, किस तरीके से हम लोग लेवल्स पे काम करते हैं, ठीक, कितनी बार क्या क्या करना पड़ता है। नीचे एक 56 मिनट का छोटा सा एक कोर्स है जिसको आप ले सकते हो, जो कि 19 रुपीज़ का ही रखा है मैंने। आपको जब उसको परचेज करते हो, करने के बाद एक ऐप होता है रीगी ऐप, वहाँ पे जाके माई परचेज के अंदर आपको दिख जाएगा। आप कंटिन्यू करके देखो, समझ में आएगा कि कैसे काम किया जाता है लेवल्स के ऊपर, क्योंकि ट्रिक होती है काम करने की। कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग इंडिकेटर पे काम करते हैं, कुछ लोग काम करते हैं लाइक लेवल्स के ऊपर। तो हम लोग यहाँ पे इस पे ये चीज़ें इंप्लीमेंट करते हैं, जाके चेक कीजिए। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में उसके लिंक भी आपको दी हुई है। तो इसी के साथ आज की वीडियो बंद करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।